शाक्य मुनि करुणा के असीम महासागर, जिन्होंने अपने अमृतवाणी से पूरे विश्व का मन जीत लिया। ऐसे तथागत भगवान बुद्ध को मैं त्रिवार वंदन करता हूँ। रात दिन अपनी चेतनाओं को जागृत रखते हुए अविरत परिश्रम धम्म के प्रचार और प्रसार में अपना संपूर्ण जीवन समर्पित करने वाले तथागत भगवान बुद्ध का भिक्खु संघ, मैं भिक्खु संघ को भी त्रिवार वंदन करता हूँ। आदरणीय बौद्ध उपासक, उपासिका संघ और बुद्ध शासन चैनल के आदरणीय सभी दर्शकों को मैं मेरी मंगल मैत्री प्रदान करता हूँ। विश्व में अनेकों प्रकार के लोग उत्पन्न हुए हैं, विद्यमान भी है, अपनी अपनी स्वयं की विचारधारा से अपना जीवन चरितार्थ चलाते हैं। भगवान बुद्ध ने चार प्रकार के जो लोग स्वाभाविक गुण होते हैं उन्हीं के बारे में बताया है। एक बार तथागत भगवान बुद्ध धम्म देशना के लिए बहुत दूर चलते हुए एक गांव में पहुंचे। कुछ समय विश्राम के लिए उस गांव में ठहरे। उसी समय यह बात गांव में फैल गई। तभी एक बुजुर्ग इंसान ने तथागत भगवान बुद्ध से मिलने का निश्चय किया। तथागत भगवान बुद्ध से मिलने के बाद उसने तथागत भगवान बुद्ध से एक सवाल पूछा।
हे भगवंत, हे महान योगी, मुझे ये बताइए कि इस दुनिया में सबसे श्रेष्ठ इंसान कौन है? तथागत भगवान बुद्ध हल्के से मुस्कुराए और उस इंसान को तथागत भगवान बुद्ध ने जवाब दिया, हे सज्जन पुरुष, वैसे किसी एक व्यक्ति का नाम बताना तो मुश्किल है, पर इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि दुनिया में चार प्रकार के इंसान होते हैं। पहले प्रकार का इंसान जो नहीं खुद के लिए जीता है, नहीं औरों के लिए, वह एक चिता के समान है, क्योंकि वह किसी का काम नहीं आता और एक दिन ऐसे ही अपना शरीर त्याग देता है। दूसरे प्रकार का इंसान जो दूसरों के लिए जीता है और खुद के प्रति उपेक्षा से जीता है, वह पहले प्रकार के इंसान से अच्छा जीवन जीता है। वह खुश नहीं होता, पर थोड़े ही संतोष के साथ जीता है। तीसरे प्रकार का इंसान सिर्फ़ खुद के लिए जीता है, औरों के प्रति वह उपेक्षा की भावना से जीता है। वह खुश रहता है, मगर पुण्य नहीं कम पाता। चौथे प्रकार का इंसान खुद के लिए भी जीता है और लोगों के भी सहायता करता है, खुद का और दूसरों का भला करता है। इस प्रकार का इंसान सबसे अधिक श्रेष्ठ है। ऐसे इंसान समाज के भलाई के लिए काफ़ी ज़रूरी और उपयुक्त होते हैं। इंसान को चाहिए कि वह खुद का भी ख्याल रखे और औरों के लिए भी भला करे। इंसान की खुद के प्रति भी उतनी ही ज़िम्मेदारी बनती है। यह तथागत भगवान बुद्ध की वाणी सुनकर वह इंसान खुश हुआ। उसने तथागत के चरणों में अपना शीश झुकाकर साधुवाद दिया। तथागत भगवान बुद्ध ने हर समय अपने ज्ञान से, अपनी अमृतवाणी से लोगों को सत्य मार्ग बताया। हम तथागत के अनुयायी हैं। हमें भी जो जो तथागत ने सत्य स्वरूप बताया है, जो जो धम्म में ज्ञान दिया है, धम्म पद में भगवान बुद्ध की वाणी का परिपूर्ण संचय है। हमें तथागत भगवान बुद्ध के वाणी को सुनकर अपने आचरण में परिवर्तन लाना चाहिए। जीवन एक ही बार प्राप्त होता है और इस जीवन को सफल बनाने के लिए हमें प्रयास करना चाहिए कि हम भी किसी दुख और पीड़ा के भागीदार ना बने। पुण्य संचय करना चाहिए। भगवान बुद्ध ने दान पारमिता में जो जो बताया है, वह हमें अनुसरण करना चाहिए। जब जब किसी को किस चीज़ का ज़रूरत होता है तो हमें उसमें सहयोगी बनना चाहिए, दान देना चाहिए। दान पारमिता सर्वश्रेष्ठ है। हमें भी इंसानियत के नाते सभी को, सभी का जीवन सुखी बनाने के लिए एक दूसरे को सहयोग करना चाहिए, ना कि स्वार्थ की भाव से हमें सब अपना व्यवहार रखना चाहिए। दुनिया में अनेकों प्रकार के लोग हैं, शिक्षा का अभाव है, अज्ञान है। अज्ञानतावश वह अपने आप को किसी अच्छे मार्ग पर नहीं चल पाते। भगवान बुद्ध का जो धम्म है, धम्म के मार्ग में मनुष्य के जीवन की सफलता है, मनुष्य के जीवन का सुख है, मनुष्य को अच्छा आचरण, अच्छा चरित्र जीने का एक अच्छा मौका है। हमें पंचशील का पालन करना चाहिए। भगवान बुद्ध ने जो हमें पांच सील दिए हैं, उस सील में हम रहकर अगर हमारा व्यवहार करें तो हमें भी सुख, शांति, अच्छा स्वास्थ्य और दीर्घ आयु प्राप्त होगा और हमारा जीवन सुखमय होगा, हमारा व्यवहार अच्छा रहेगा तो हमारे से दूसरों को भी सुख प्राप्त होगा। भगवान बुद्ध के मार्ग में एक दूसरे के प्रति स्नेह है, प्रेम है, भगवान बुद्ध ने जो जो बताया है, वो सभी मनुष्य के हित का मार्ग है। केवल मनुष्य के ही नहीं तो विश्व में जितने भी जीव है, प्राणी है, सभी को मंगल मैत्री के साथ व्यवहार रखना चाहिए। भगवान बुद्ध ने जीवन में जो जो संदेश दिया है, वो अहिंसा का, न्याय नीति का, बंधु भाव का, मित्रत्व का और हितनाथ के सुख का मार्ग है। हमें भी उस मार्ग को सफल बनाने के लिए और हमारा जीवन संपूर्ण हितकारी और सफल बनाने के लिए हमें पंचशील का पालन करना चाहिए। जो जो लोग पंचशील का पालन करते हैं, वो जीवन में परिपूर्ण सुख का आनंद लेते हैं। उनके घर में सुख, शांति, अच्छा स्वास्थ्य और दीर्घ आयु के लिए हमेशा प्राप्ति रहता है और हम लोग भी भगवान बुद्ध के बताए गए मार्ग पर चलने का प्रयास करेंगे, पंचशील का पालन करेंगे। भगवान बुद्ध ने जो जो बताया है उस का सब हम अनुसरण करेंगे और हमारे जीवन को सफल बनाएंगे। भवतु सब मंगलम। सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सभी को सुख, शांति, अच्छा स्वास्थ्य और दीर्घ आयु प्राप्त हो।